आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया। बस प्रशन के फोडो कीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरत विडियो सिलीशन पाओ, अभी राउटनोट करें। प्रशन पाद क्या होता है? जब भर और अंस में समान संख्या से कुणा या भाग करने पर जो अनपाद मिलता है, जो अनपाद मिलता है, मिलता है, तुल्य अनपाद कहलाता है। कहलाता है, अब जैसे इसमें समान संख्याओं से गुणा या भाग कर दें, जैसे तीन बटे दो दे रखा है, तो जिसमें अगर हम समान संख्या, समान संख्या मतलब दो से गुणा कर दें, उपर और नीचे, हर और अन्समें, तो ये मिल जाएगा, तीन दो नीचे बटे चार, तो एक तुल्य अनपाद ये हो जाएगा, छे बटे चार हो जाएगा, दूसरा, अगर तीन अनपाद दो में, अगर पुणा कर दें, तीन से कर देते हैं हर और अन्समें, तो ये मिल जाएगा, नौ बटे 6 तो ये दोनों तुल्ले अनपात होंगे तो हम लिख सकते हैं कि 3 बटे 2 के 3 बटे 2 के 2 तुल्ले अनपात 2 तुल्ले अनपात अनपात 6 अनपात 4 और 9 अनपात 6 होंगे धन्यवाद